Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए जिस चीज़ का इंतज़ार था वो आपके सामने, यानी कि बजाज फाइनेंस के स्टॉक में क्वार्टर थ्री के नतीजे आज आने वाले थे और वो आ चुके हैं। प्रॉफिट में बड़ी गिरावट देखने को मिली है, लेकिन कितनी बड़ी ये गिरावट है पिछले साल दिसंबर के कंपैरिजन की हम यहाँ बात कर रहे हैं। तो सीधे चलते हैं रिजल्ट के ऊपर लेके चलते हैं और वहाँ पे रिजल्ट को देखते हैं, समझते हैं। बजाज फाइनेंस जबरदस्त स्टॉक, तीन लाख करोड़ के आसपास का मार्केट कैपिटलाइजेशन हो चुका है, प्रॉफिट ग्रोथ, सेल्स ग्रोथ जबरदस्त, कोई कमी नहीं है। लेकिन आज नतीजे आपके सामने आए हैं, तो नतीजों को देखिए, गौर कीजिए। अभी चार बजे के आसपास ये नतीजे आए हैं, यानी कि मार्केट क्लोज हो चुकी थी, उसके बाद ये नतीजे सामने आए, तो नतीजों को देखते हैं। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और टेक्निकल एनालिसिस अगर आपको सीखना है तो फिर आप मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हो, ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। Demat account के लिए ऑलरेडी आपको वीडियो क्वेश्चन में लिंक दिए ही हुए हैं। तो ये सारी फिगर जो है वो करोड़ में है, याद रखें किसमें है, करोड़ में। तो अभी हम बात करेंगे 2020 दिसंबर की, कंपेयर करेंगे 2019 दिसंबर से। टोटल इनकम कितनी हुई ये देखिए आप, टोटल इनकम में मुझे गिरावट देखने को मिल रही है। 7023 करोड़ से टोटल इनकम गिर गई है और हुई है sixty three sixty six fifty eight, यानी कि six thousand six hundred fifty eight crore की। So net net total income में गिरावट देखने को मिल रही है। बट ऐसे माहौल में जिसमें आपने ओवरऑल देखा कि धीरे धीरे चीज़ें पॉजिटिव होती जा रही हैं, उसमें तो ये सही है, बट ओवरऑल अगर कंपेयर करें लास्ट के हिसाब से तो गिरी हुई आपको देखने को मिल रही है। लेकिन प्री कोविड लेवल और अभी पोस्ट कोविड लेवल इतना नॉर्मलाइज हो गया कि इतनी कमाई कर ली तो अच्छा ही है, ये मान के चलिए। अब एक्सपेंसेस भी कंपनी के बढ़े हैं, 4,853 करोड़ से बढ़ के 5,103 करोड़ तक एक्सपेंसेस भी गए हैं, जिसकी वजह से प्रॉफिट बिफोर टैक्स को ही आप देख लीजिए कि कैसे 2170 यानी कि 2170 करोड़ से गिर के 1554 करोड़। तो आप क्लियरली देख पा रहे हो यहाँ पे कि कितना 600 करोड़ के आसपास सीधे सीधे प्रॉफिटेबिलिटी में डिप देखने को मिल रहा है। राउंड ऑफ करके मैं ये फिगर्स आपको बता रहा हूँ। और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की अगर बात करूँ तो बिफोर टैक्स था, और यहाँ पे आप नंबर देख सकते हो सिक्सटीन फोर्टीन सोलह चौदह यानी कि one thousand six hundred fourteen crore से प्रॉफिटेबिलिटी डिप हुई है और eleven forty five round off करके अगर फिगर देखा जाए तो सीधे 500 करोड़ के आसपास आपको लग रहा होगा यार प्रॉफिटेबिलिटी में साढ़े चार सौ पाँच सौ करोड़ के आसपास की गिरावट देखने को मिली है। बड़ी गिरावट मैं इसको कहूँगा अगर परसेंटेज वाइज देखते हो, लेकिन पोस्ट कोविड अगर इतनी सिचुएशन है तो ये पॉजिटिव ही है, क्योंकि अगर पिछले क्वार्टर के नंबर्स आप देखोगे 964 करोड़ का प्रॉफिट बस था। तो आपको ये रिजल्ट कैसा लगा आप कमेंट के थ्रू बताएंगे। फिलहाल हम इसको और आगे लेके चलेंगे बजाज फाइनेंस को और समझने की कोशिश करेंगे टेक्निकल पे, जैसे हमारे हिसाब से करेक्शन इन प्रोग्रेस थी, जैसे अब कुछ दिन पहले भी हमने बात करी थी, और इस करेक्शन के ऊपर ये करेक्शन रिजॉल्व होगी तो आपको मौका मिल सकता है एंट्री का। बट अर्निंग पर शेयर कितना गिरा, देखिए प्रॉफिटेबिलिटी में डिप है तो अर्निंग पर शेयर भी आप क्लियरली देख लीजिए। यहाँ पे सीधे सीधे हर शेयर के बेसिस पे सत्ताईस रुपये का अर्निंग पर शेयर नाइनटीन रुपीज़ तक आ गया। अब आप लगा लीजिए हिसाब कितना ये गिरा, आप करेंगे यार गिरावट तो आई है प्रॉफिट में, वो देखिए क्लियरली प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आपने देखा तो आप अर्निंग पर शेयर के हिसाब से देख लीजिए। तो ये बजाज फाइनेंस के क्वार्टर थ्री के नतीजे आपके सामने हैं। अब बजाज फाइनेंस की जब हम बात करते हैं तो पिछले कुछ क्वार्टर्स के नंबर को दिखाऊंगा मैं आपको, ताकि आपको पता लगे कि यहाँ पे कैसे नंबर, कैसा रिजल्ट यहाँ पे अक्सर आया है पिछले कई दिसंबर क्वार्टर को देखते हैं, क्योंकि ये पोस्ट कोविड का काल है। तो पोस्ट कोविड के काल के साथ 2017 में 690 करोड़ का प्रॉफिट था, 2018 में 1060 करोड़ का प्रॉफिट था दिसंबर दिसंबर की बात, फिर 2019 में कितना गया 1614 करोड़ का प्रॉफिट। तो उसके हिसाब से आप देखोगे तो ये जो प्रॉफिट अभी हुआ है तो ये मतलब एक दो साल पुराना है, यानी कि 2018 के टाइम के आसपास ये प्रॉफिट जा चुका है। तो इतना यहाँ पे झटका जरूर लगा है कोविड का, वो आपको क्लियरली दिख रहा है। हाँ, धीरे धीरे चीज़ें नॉर्मलाइज होंगी। आप देखिए जहाँ पे कंपनी पंद्रह सौ सोलह सौ करोड़ के लेवल तक पहुंच चुकी थी प्रॉफिटेबिलिटी में, अभी वापस ये रिवाइव कर रही है। और पिछले तीन क्वार्टर में देखिए 900 करोड़ की रेंज का प्रॉफिट दिखाया था। ये कोविड इंपैक्टेड क्वार्टर्स हैं और अभी के क्वार्टर में फिर भी काफ़ी पॉजिटिव 1100 करोड़ तक पहुंच चुका है। तो ऐसी सिचुएशन में प्रॉफिट में डिप में जो करेक्शन आएगी तो वो आपको अपॉर्चुनिटी देगी, अपॉर्चुनिटी मतलब बहुत ही बढ़िया मौका देगी। तो वो सारी चीज़ें अगर हम देखते हैं तो हमें टेक्निकल एनालिसिस पे जाना पड़ता है, वहाँ से हम समझते हैं आज क्या कुछ रहा बजाज फाइनेंस के शेयर में, क्योंकि कल तो बड़ी तेज़ भागे थे ये। तो आज की सिचुएशन देखोगे आप तो ऑलमोस्ट फ्लैट रहा, मतलब किसी को कोई इंटरेस्ट सा नहीं दिखा बजाज फाइनेंस के शेयर में ज़्यादा। अब मैं आपको बजाज फाइनेंस की तरफ लेके चलता हूँ। देखिए Bajaj finance technical analysis, Bajaj finance के बहुत सारे लोग पूछते हैं कि आप ये जो टेक्निकल एनालिसिस यहाँ पे करते हो, चार्ट कौन सा यूज़ करते हो। मैं आपको क्लियरली बता दूं, हम यहाँ पे जो चार्ट यूज़ करते हैं वो Zerodha का चार्ट है। ये Zerodha के लिए अगर आपको अकाउंट ओपन करना है, क्योंकि यहाँ पे सारी चीज़ें ये छः स्क्रीन, आठ स्क्रीन, दस स्क्रीन सब कुछ फ्री में आपको मिलता है। अकाउंट ओपन करना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दिया हुआ है। ये अच्छी चीज़ें हैं जो ट्रेडिंग व्यू वाले चार्ट्स है, यहाँ पर आपको फ्री में मिल जाते हैं। देखिए बजाज फाइनेंस पहली रैली, पहली करेक्शन, दूसरी रैली, दूसरी करेक्शन इन प्रोग्रेस। थोड़ा सा करेक्शन जैसे हम बात कर रहे थे आ जाए तो मज़ा आ जाए, तो ये करेक्शन कितनी डीप है, कितनी है, रिजल्ट के बाद थोड़ा और आ सकती है या फिर रिवाइवल के चांसेस आ गए हैं, उन चीज़ों को समझते हैं। जब पहली रैली बजाज फाइनेंस की आई थी, देखिए मैं आजकल आपको पूरे का पूरा नंबर्स एग्जैक्ट देने लग गया हूँ इनके हिसाब से। तो पहली रैली बढ़िया रैली, ऑलमोस्ट पैसा डबल। ये देखिए कि यहाँ से ये है ऑलमोस्ट 1800 के से लेके 3600 तक एक रैली। और इस पहली करेक्शन को देखिए, पहली करेक्शन कितनी आई है डाउन, ये ऑलमोस्ट मैं कहूँगा 20-21 परसेंट के आसपास ये करेक्शन आई। फिर दूसरी रैली और भी बढ़िया, और अब दूसरी करेक्शन को देखिए। अब आप, क्या ये करेक्शन और डिप आ सकती है, थोड़ा सा और नीचे आ सकती है, क्योंकि यहाँ पे 4600 के लेवल अभी लास्ट कुछ दिन पहले मैंने बजाज फाइनेंस का आपके लिए वीडियो क्रिएट किया था और हमारी उम्मीद के मुताबिक जो पुल बैक की हमने बात कही थी उस पुल बैक तक तो ये आ चुकी है। अब आपको ये कैसी बातें कर रहे हैं, इस बात कही थी, इस पुल बैक की हम बात कर रहे थे उसके आसपास तक तो ये करेक्शन आ चुकी है और आज इस वीक में जॉइंट फॉर्मेशन देखने को मिल रहा है। और अगर थोड़ा बहुत और डाउन चला जाए ना, मैं तो ये सोच रहा था अगर 4400 के आसपास आ जाए इस रेंज में तो बढ़िया मौका है फिर तो, मतलब ये ज़्यादा नीचे नहीं, ज़्यादा नीचे आते ही इसको लोग यहाँ डिमांड जोन में आ जाएगा, याद रखें ये, क्योंकि इंपल्स करेक्शन इंपल्स करेक्शन, और ऑलरेडी हम कितनी डिप पे आ चुके हैं वो देखते हैं सबसे पहले, क्योंकि लास्ट करेक्शन जैसे मैंने आपको दिखाया कि 20% की करेक्शन थी और इस करेक्शन को अगर मैं 20% मान के चलूँ तो 20% वो यहीं तक बैठ रही है, देखिए चौवालीस पैंतालीस सौ के आसपास। तो ये 20% की करेक्शन आती है तो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाले और बहुत ही डिमांड यहाँ पे जनरेट होगी। पर जो सिचुएशन आज देखने को मिली है, आज नहीं कल की डेट में कहूँगा, आज एक हॉल्ट कैंडल देखने को मिला है बड़ी कैंडल के बाद, तो कल post result post result result लोगों को लग रहा होगा इतना अच्छा नहीं आया, लेकिन याद रखें अगर कल का ये हाई ब्रीच होता है यहाँ पे तो फिर आपको रैली भी देखने को मिल सकती है, याद रखें, क्योंकि बड़ी कैंडल के बाद छोटी कैंडल बनी है। लेकिन अगर डिप आता है, क्योंकि जैसे कि सिचुएशन ऐसी होती है, इंपल्स करेक्शन इंपल्स करेक्शन, और अगर यहाँ पे ये डिप आता है सिचुएशन और डाउन जाने की कोशिश करता है तो ये जो रेंज है ना दोनों साइड से मैं आपको इसीलिए बता रहा हूँ क्योंकि भाई आप मार्केट में हर तरीके से आपको सोचना है। पॉजिटिव इस चीज़ को क्रॉस करेगा तो मतलब यहाँ पे प्रीवियस हाई को क्रॉस कर देगा तो आपका करेक्शन रिजोल्यूशन, लेकिन डाउन साइड में अगर आता है तो फिर ये एक डाउन साइड में इस तरीके की सिचुएशन बनाएगा कि हाँ आर एस आई में इस तरीके से हायर लो सिचुएशन बना के देगा, तो वो आपके लिए और भी इंपॉर्टेंट। ये डेली टाइम फ्रेम है बजाज फाइनेंस का। तो बजाज फाइनेंस के स्टॉक को हमने मंथली पे देखा, डेली पे देखा, वीकली पे देखा, और जो बड़े टाइम फ्रेम वाले लोग होते हैं वो जनरली इंतजार करते हैं करेक्शन रिजोल्यूशन को, कहते हैं यार वीकली का बनने दो कैंडल, इस वीक की हाई क्रॉस होगी तो नेक्स्ट वीक में देखेंगे, ऐसी सिचुएशन भी होती है। और देखिए लास्ट टाइम पे जब ये इस लेवल की करेक्शन दे रहा था, ऑलमोस्ट अक्टूबर सितंबर अक्टूबर में आपको वीडियो क्रिएट करके पहले ही बता दिया कि भाई ये करेक्शन कभी भी रिजॉल्व हो सकती है, तैयार रहना बड़ी रैली के लिए। और बड़ी रैली इतनी बढ़िया रैली आई कि परसेंटेज वाइज अगर आप देखो क्या रिटर्न मिला। मैं यहाँ पे कहूँगा सबसे सेफ वाले लोग, क्योंकि हमने सबसे सेफ के लिए यहाँ पे जो एंट्री पॉइंट का था वो thirty five hundred, overall thirty five hundred से अगर मैं फिफ्टी थ्री हंड्रेड तक का भी रेंज लूँ तो पचास बावन percent, fifty to fifty two percent कितना बढ़िया रिटर्न होता है। और विद इन फ्यू वीक्स, आप सोचिए विद इन फ्यू वीक्स अगर आपको 50% रिटर्न मिल पा रहा है विद मैनेज रिस्क, अगर मैं यहाँ पे आपने 3500 का एंट्री और डीप रिस्क भी लिया होता तो ये कितना होता, जरा देखिए परसेंटेज वाइज देखते हैं इसको कितना ये रिस्क होता।
ये होता ऑलमोस्ट मैं मान के चल रहा हूँ डीप वाला पंद्रह परसेंट के आसपास का, ये पंद्रह से सोलह परसेंट के आसपास का रिस्क। जरा गेन देखिए, अब फिर से करेक्शन आई है, क्योंकि करेक्शन आई है और करेक्शन जैसा मैंने आपको कहा कि यहाँ पे अगर मैं कैलकुलेट करूँ बीस परसेंट का, देखिए मैं कैलकुलेट इसीलिए कर रहा हूँ यहाँ पे बीस परसेंट का क्योंकि लास्ट करेक्शन ट्वेंटी परसेंट के आसपास की थी, तो कहीं ना कहीं forty four, forty three hundred zone एक डिमांड जोन दिख रहा है। और अगर हम इस ब्रेकआउट के पुल बैक की बात करें तो पुल बैक के पास ही ऑलरेडी आ चुका है और जॉइंट फॉर्मेशन हमें देखने को मिल रहा है। तो नेक्स्ट वीक काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है और मैं कहूँगा नेक्स्ट वीक या रिजल्ट के बाद पोस्ट रिजल्ट आप कल ही देख लीजिए। तो ये पुल बैक अगर आप देखो, इसको कंसिडर यहाँ पे करते हो तो ब्रेकआउट के बाद का पुल बैक है, और अगर थोड़ा और भी करेक्शन आ जाए तो अच्छी है, लेकिन फिलहाल फुल मोमेंटम जोन में बजाज फाइनेंस का स्टॉक है और करेक्शन भी हमें देखने को मिली है पिछले तीन चार हफ्तों से। तो फिलहाल वाइंड अप करता हूँ इस वीडियो को। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। And thank you, thank you for watching the video.